तो दोस्तों आज के मार्केट के लिए हमने एनालिसिस किया था कि मार्केट इस पैटर्न के अंदर वर्क कर रहा है, ठीक है, और इसके नीचे आके रीटेस्ट होकर अगर सस्टेन होता है तो हम पुट साइड जाएंगे। यहाँ पे सेम ऐसा ही आपको पैटर्न दिखता Banknifty में और सेम ऐसा ही Finnifty में पैटर्न था। तो दोस्तों इसका आज ब्रेकडाउन तो हुआ, ठीक है, आप देखेंगे यहाँ पे ब्रेकडाउन तो हुआ, लेकिन जो हमें एंट्री लेनी थी इसके नीचे वो एंट्री नहीं मिली, मार्केट इसी रेंज में रहा। सभी जगह पर अगर आप देखेंगे तो इसी रेंज के अंदर मार्केट ने वर्क किया, मतलब ऊपर आके नीचे नहीं आया, इसी रेंज के अंदर वर्क करता रहा। तो दोस्तों आज का मार्केट बहुत ही टिपिकल था। इस टिपिकल मार्केट में भी अगर आपने प्रॉफिट अर्न कर लिए हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, कॉन्ग्रेचुलेशन। और अगर आपके लॉसेस हुए हैं कोई बात नहीं दोस्तों, आज का मार्केट टिपिकल था, हो जाता है ऐसा। फिर भी गाइज अपनी गलतियों की एक जर्नल ज़रूर बनाएं, उसको नोट करें, डेफिनेटली अगली बार आपको प्रॉफिट होंगे। हेलो एवरीवन, जय शिव शंभू। तो दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कल के दिन का मार्केट का एनालिसिस और देखेंगे कैसे हम trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं कल के दिन में अगर market gap up gap down या फिर फ्लैट ओपन हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये Nifty का चार्ट है 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको दिखेगा ये एक पैटर्न और यहाँ पे ये हो गया इसका पोल। तो दोस्तों अगर हम इस पैटर्न को देखें तो बेयरिश कंटिन्यूएशन का पैटर्न है जिसका ब्रेकडाउन नीचे की तरफ होना चाहिए। तो अगर ऐसा होता है तो हम इसमें trade कैसे एग्जीक्यूट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये रेंज है, यहाँ कहीं पे भी मार्केट गैप डाउन ओपन होता है पुट साइड हम कंटिन्यू trade कर सकते हैं। लेवल जो रहेगा इंपॉर्टेंट वो रहेगा 17,698, ये हमारा इंपॉर्टेंट लेवल है। इसके नीचे मार्केट जाएगा, रीटेस्ट होकर सस्टेन होगा, पुट साइड जा सकते हैं। टारगेट के लेवल आपके रहेंगे यहाँ पे 17,600 और अगर इससे और नीचे जाता है तो नेक्स्ट टारगेट के लेवल हो जाएंगे हमारे यहाँ 17,480 के अराउंड हमारा थर्ड टारगेट का लेवल रहने वाला है। ठीक है, तो ऐसे करके हम इसमें पुट साइड के trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब इनकेस अगर सीधा गैप डाउन ओपन हो जाता है, देखिए यहाँ कहीं गैप डाउन ओपन हो जाता है, बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन ये एक रिस्की एरिया भी रहेगा क्योंकि मार्केट यहाँ ऐसे गया है, गैप डाउन ओपन हो गया, उसके बाद ऐसे करके ऊपर बुलिश हो सकता है दोस्तों यहाँ पे। तो हमें कैसे trade एग्जीक्यूट करना है यहाँ पे ये हम देखेंगे। तो यहाँ पे अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है, वेट करेंगे, नीचे आएगा, इसके नीचे रीटेस्ट होकर सस्टेन होगा, तब आपको यहाँ पे पुट साइड का trade एग्जीक्यूट करना है। और अगर गैप डाउन ओपन होकर मार्केट ऊपर चलने लगता है, देखिए ये मान के चलिए कि आपको यहाँ पे कॉल साइड का trade तो करना नहीं है इस रेंज में। अगर मार्केट नीचे आता है और ये लो नहीं तोड़ता और फिर से ऊपर जाके ये हाई ब्रेक करता है, तब आप इसमें कॉल साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। टारगेट के लेवल आज के हाई तक के हमारे रहेंगे, जो कि है नियर अबाउट 17,780 के अराउंड।
और इसके ऊपर अगर मार्केट निकल जाता है तो नेक्स्ट लेवल हमारा ये रहेगा 17,880। तो ऐसे करके हम इसमें कॉल साइड के trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और ये भी अगर ब्रेकआउट हो जाता है इस लेवल का भी तो नेक्स्ट टारगेट 17,960। तो ये हमारे तीन लेवल ऊपर के रहने वाले हैं। तो ऐसे हम गैप डाउन की कंडीशन में trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो ये हो गया गाइस हमारा गैप डाउन का सिनेरियो। अब हम देखेंगे अगर मार्केट ओपन हो जाता है गैप अप, तो देखिए अगर गैप अप ओपन होता है तो यहाँ से ये ऐसे ऊपर की तरफ चल सकता है। तो यहाँ कहीं पे भी अगर गैप अप ओपन होता है दोस्तों, यहाँ से फिर नीचे भी आ सकता है मार्केट। तो यहाँ पर हमें कैसे trade एग्जीक्यूट करना है, तो देखिए यहाँ पे अगर मार्केट गैप अप ओपन होकर वेट करेंगे इस लेवल का 17,880 के ऊपर रीटेस्ट होकर अगर सस्टेन होता है तो हम यहाँ पे कॉल साइड मूव कर सकते हैं। टारगेट के लेवल हमारे ये हो जाएंगे 17,960। और अगर गैप अप खुलने के बाद मार्केट सीधा नीचे आने लगता है तो हम यहाँ पे पुट साइड का trade भी एग्जीक्यूट कर सकते हैं। लेकिन क्वांटिटी आपकी जब तक मार्केट इस लेवल को ब्रेक नहीं करता 17,698 तब तक आपकी क्वांटिटी कम रहेगी। और इसके नीचे अगर रिटेस्ट होकर सस्टेन होता है तब आप क्वांटिटी अपनी इंक्रीज कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ और हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं, उस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखना। यहाँ पे आपको फिबोनाची रिट्रेसमेंट भी ज़रूर मार्क करना है, ठीक है, क्योंकि गाइस यहाँ पे भी इसके सपोर्ट के लेवल हैं जो कि बिल्कुल ही अलग लेवल निकल कर आ रहे हैं और यहाँ पे ट्रैपिंग वगैरह हो सकती है इन लेवल्स के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे इन लेवल्स को भी मार्क करके रखिए, एटलीस्ट 50% मार्क करके रखें। और एक है हमारा 61%, इसको मार्क करके रखें। तो ये दो लेवल भी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखें। एक लेवल है ये 17,681, ये लेवल है, और एक लेवल है 17,633। तो इन पे भी ध्यान रखेंगे ड्यूरिंग मार्केट। हो सकता है इनमें से किसी लेवल पे आके मार्केट ये देखिए नीचे आए और फिर ऊपर की तरफ ऐसे करके रिवर्स हो जाए, ठीक है। तो ये कंडीशन बन सकती है मार्केट के अंदर। तो ये हो गया गैप अप का सिनेरियो अपने मार्केट में। अब हम देखेंगे अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो जाता है तो दोस्तों अगर फ्लैट ओपन हो जाता है मार्केट तो रिस्की रहने वाला है, जैसे आज रिस्की मार्केट रहा पूरा। देखिए यहाँ पे सेफ trade कैसे मिलेगा, इस रेंज के ऊपर रिटेस्ट होकर सस्टेन हो जाए कॉल साइड चले जाएंगे। यहाँ से नीचे आने के बाद इसके नीचे रिटेस्ट होकर सस्टेन हो जाए तो पुट साइड चले जाएंगे। सिंपल सी ये स्ट्रैटेजी लेके चलेंगे। तो ये ओवरऑल हमारा Nifty का एनालिसिस है। तो दोस्तों आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे हम Banknifty की। तो दोस्तों ये Banknifty का चार्ट है 50 मिनट के टाइम फ्रेम में, इसमें कैसे trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ऑलमोस्ट ये एक साइडवेज रेंज है, क्लियर। तो अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाता है तो देखिए यहाँ कहीं पे भी ओपन होता है, इसके नीचे यहाँ पे भी आपको ये क्या दिखेगा, एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न जैसे हमारा Nifty में था, तो इसका ब्रेकडाउन नीचे की तरफ हो सकता है। तो देखिए यहाँ पे क्या कंडीशन हो सकती है, एक तो ये सपोर्ट, ये एरिया है टोटल, आप पूरा मान के चलिए पूरा एरिया है, यहाँ पे मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, नीचे चलता है कॉन्टिन्यूसली, इसके नीचे रीटेस्ट होकर सस्टेन होता है, हम पुट साइड के ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। हमारे PRICEACTION के अकॉर्डिंग जो टारगेट के लेवल आ रहे हैं वो है एक ये लेवल 40,600 का लेवल और एक यहाँ पे नियर अबाउट ये लेवल है जो कि है 40,900 का लेवल। तो ये दो टारगेट के लेवल रहेंगे पुट साइड के ट्रेड के लिए। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाता है तो ध्यान रखना Banknifty में रीटेस्ट होकर सस्टेन होगा, तभी हम यहाँ पे पुट साइड की तरफ ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाएंगे। तो ये ओवरऑल हो गया हमारा गैप डाउन का सिनेरियो Banknifty के अंदर। और दोस्तों अगर market in case gap down खुल जाता है बहुत बड़ा, यहाँ कहीं सपोज 40,900 के आसपास, तो ध्यान रखना है यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ कॉल साइड रिवर्स हो सकता है, तो हम यहाँ पे कॉल साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो ये गैप डाउन का सिनेरियो रहेगा Banknifty के अंदर। इसके अलावा दोस्तों हम बात करेंगे अगर मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है तो देखिए गैप अप ओपन होने के लिए ये जो टोटल रेंज है, अगर इसके अंदर गैप अप ओपन होता है, इसके ऊपर रीटेस्ट होकर सस्टेन होता है, we can go call side, target के लेवल आपके रहेंगे 41,650 तक के। और इसके ऊपर अगर मार्केट सस्टेन होता है तो नेक्स्ट टारगेट का जो लेवल निकल के आएगा वो निकल के आएगा ये लेवल जो कि है हमारा 42,022। तो ये हमारा टारगेट का नेक्स्ट लेवल रहेगा अगर मार्केट इसके ऊपर सस्टेन हो जाता है। तो ये दोस्तों गैप अप का सिनेरियो रहेगा Banknifty के अंदर। इसके अलावा दोस्तों ये जो हमारा पैटर्न है, ठीक है, एंडिंग डायगोनल पैटर्न, इसका हाई इंपॉर्टेंट रहने वाला है बहुत ज़्यादा। ये एज अ रिजेक्शन का एरिया वर्क करेगा। अगर मार्केट इसके आसपास गैप अप ओपन हो जाता है तो देखिए अगर इसके ऊपर रीटेस्ट होकर सस्टेन होता है तभी हमें कॉल साइड मूव करना है, अदरवाइज गाइज यहाँ से गैप अप होने के बाद मार्केट नीचे आ सकता है, ठीक है, ये ऐसे करके मार्केट नीचे की तरफ आ सकता है, तो हम यहाँ पे पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। क्वांटिटी कम रखेंगे कब तक, जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होता 41,261। जब ये ब्रेक हो जाएगा तब इसे कंटिन्यू हम, अ, ट्रेड कर सकते हैं और वहाँ पे हम क्वांटिटी भी ऐड कर सकते हैं। बट गाइस हमें ध्यान रखना है फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगा के ज़रूर से ज़रूर, ठीक है, ये लेवल पे यहाँ पे हमने जो लेवल मार्क किए हैं वो ठीक है, लेकिन अगर आप Banknifty के ये लेवल देखेंगे जैसे कि आ रहा है 50% और ये आ रहा है 61%, तो इनको भी मार्क करके रखें, क्योंकि मार्केट गाइस अगर गैप डाउन की कंडीशन में नीचे आता है या फिर यहाँ गैप अप खुल के नीचे आता है तो ये सारे लेवल जैसे 40,895 और एक है 40,701, ये सारे सपोर्ट के लेवल बन सकते हैं। मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ ऐसे करके रिवर्स हो सकता है, तो इंपॉर्टेंट लेवल है, सभी मार्क करके रखेंगे। तो इसके अलावा अगर Banknifty ओपन हो जाता है फ्लैट तो ये साइडवेज रेंज है फ्लैट के लिए, तो, तो यहाँ क्या करेंगे, अगर फ्लैट ओपन होता है नीचे आएगा इस रेंज के नीचे, मतलब 41,261 के नीचे रिटेस्ट होकर सस्टेन होता है पुट साइड जा सकते हैं। और यहाँ से अगर ऊपर की तरफ चलने लगता है तो देखिए अगर आपको trade करना है, मतलब 150 पॉइंट है, तो यहाँ से आप कॉल साइड का trade भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसा स्कैल्पिंग लेके चलिएगा। उसके बाद अगर यहाँ से गाइस मार्केट रीटेस्ट होकर इस रेंज के ऊपर सस्टेन होता है तो आप कॉल साइड की तरफ मूव कर सकते हैं। तो ये हमारा Banknifty का सिनेरियो रहेगा। आगे चलेंगे और बात करेंगे दोस्तों हम Finnifty की। तो दोस्तों ये Finnifty का चार्ट है और इसमें भी आप देखेंगे यहाँ पे भी ये गाइस पोल हो गया, ये फ्लैग हो गया और यहाँ पे मार्केट डाउन साइड मूव कर सकता है। तो ये ओवरऑल इसका सिनेरियो है। अब इसमें हम देखेंगे trade कैसे एग्जीक्यूट करेंगे। सबसे पहले फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगा लेंगे और इनको मार्क कर लेंगे। जैसे ये 50% हो गया, ये 61% हो गया, तो इन्हें हम मार्क करके रखेंगे। यहाँ पे एक और लेवल है, ये लेवल, ये भी ज़रूर मार्क करके रखेंगे। फिबोनाची रिट्रेसमेंट ज़रूर लगा लें Finnifty के अंदर, कल इसकी एक्सपायरी है। तो गाइस हम इसमें trade कैसे करेंगे, देखिए अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है यहाँ कहीं वेट करेंगे, नीचे जाएगा, हो सकता है। देखिए ये जो लेवल है 18,296 का लेवल है और ये है 18,251। देखिए कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, 40 पॉइंट का फ़र्क है। तो हो सकता है मार्केट गैप डाउन खुलने के बाद सीधा डाउन साइड जाए यहाँ पे। अब यहाँ पे आप एंट्री बनाएंगे पुट साइड की, बट ये क्या करे, यहाँ पे ट्रैप क्रिएट कर ले, ठीक है, इस एरिया पे ट्रैप क्रिएट कर ले यहाँ पे पुट साइड का, और मार्केट यहाँ से रिवर्स हो जाए ऊपर की तरफ, ये चीज़ें हो सकती हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, देखिए पुट साइड का trade आप एग्जीक्यूट कर सकते हैं, लेकिन 18,251 पे नज़र रखें। फिबोनाची रिट्रेसमेंट का गाइस ये सपोर्ट का लेवल है। यहाँ से मार्केट अगर उठता है तो निकल जाएंगे, एग्जिट कर देंगे पुट साइड के एंट्री से और वेट करेंगे, मार्केट ऊपर जाता है फिर यहाँ पे रिटेस्ट कर सकता है, कहाँ पे, जो हमारा आज का लो है, तो यहाँ रिटेस्ट कर सकता है जो हमारा आज का लो है, ये जो लेवल है। तो यहाँ रिटेस्ट करके अगर नीचे टूटता है दोबारा से, तब हम यहाँ पे 18,251 का ब्रेकडाउन होने के बाद फिर से पुट साइड की एंट्री ले सकते हैं। टारगेट के लेवल 18,168 और उसके बाद टारगेट का लेवल 18,087 का रहने वाला है। तो ये ऐसे आपके टारगेट रहेंगे पुट साइड के। ध्यान रखेंगे इस ये लेवल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मार्केट अगर नीचे आ जाता है तो यहाँ से ऊपर की तरफ रिवर्स भी हो सकता है, अच्छा एक रिवर्सल देखने के लिए मिल सकता है हमें कॉल साइड की तरफ। क्लियर गाइस, तो ये ओवरऑल सिनेरियो रहेगा गैप डाउन का। इन केस अगर मार्केट गैप डाउन बहुत ज़्यादा खुल जाता है, यहाँ खुल जाता है या फिर यहाँ खुल जाता है, उस कंडीशन में हम रिवर्सल का trade देखेंगे कॉल साइड, ठीक है, यहाँ से मार्केट ऊपर रिवर्स हो सकता है। तो ये सिनेरियो रहेगा गैप डाउन का। इसके अलावा अगर मार्केट ओपन हो जाता है गैप अप, तो ये हमारा जो हाई है 18,490 के अराउंड, इसको यहाँ पे हम ध्यान रखेंगे। इसके नीचे अगर मार्केट ओपन होता है दोस्तों, तो यहाँ से अगर ऊपर रीटेस्ट होकर सस्टेन हो तब हम कॉल साइड जाएंगे। अदरवाइज दोस्तों यहाँ पे क्या हो सकता है, देखिए यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ गैप अप और यहाँ से नीचे की तरफ टूट सकता है मार्केट, तो हम पुट साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। क्वांटिटी कम रखेंगे कब तक, जब तक आज का लो का ब्रेकडाउन नहीं हो जाता। और जैसे इस लेवल का ब्रेकडाउन होता है, अगर रीटेस्ट होकर एंट्री मिल जाती है बहुत ही अच्छी बात है, आप यहाँ पे दोबारा एंट्री ले सकते हैं या फिर अपनी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। और तो ये हमारा गैप अप का सिनेरियो रहेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर फ्लैट ओपन होता है मार्केट, देखिए सिंपल इस रेंज के ऊपर रीटेस्ट होकर सस्टेन होता है कॉल साइड, और इस रेंज के नीचे रीटेस्ट होकर सस्टेन होता है पुट साइड। फ्लैट ओपनिंग में ये सिनेरियो हमारे रहने वाले हैं मार्केट के अंदर। तो दोस्तों ओवरऑल ये एनालिसिस है अपना कल के मार्केट के लिए। We hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना। मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में कल के लाइव सेशन में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम and thank you for watching guys.